नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। वानखेड़े पर तरह तरह के आरोप लगाने वाले मंत्री नवाब मलिक को ही अब मुंबई में डर लगने लगा है। उन्हें डर सता रहा है कि अनिल देशमुख की तरह वो भी सलाखों के पीछे पहुंचने वाले हैं। लेकिन बीजेपी ने नवाब मलिक की इस नौटंकी से पर्दा उठा दिया है और ऐसे ऐसे खुलासे किए हैं जिससे उद्धव सरकार भी कटघरे में आ गई है। इस रिपोर्ट में देखिए।
मुंबई में नवाब मलिक के आरोपों से शुरू हुआ सियासी घमासान खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। अभी तक पूर्व पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह को मुंबई में डर लग रहा था, लेकिन अब बौखलाए नवाब मलिक भी मुंबई में खौफ के साए में जीने लगे हैं। जी हां, नवाब को लग रहा है कि उनकी सरकार के राज में ही उनकी रैकी हो रही है, उनकी जासूसी की जा रही है, जिससे अनिल देशमुख की तरह वो भी जेल जा सकते हैं। लेकिन अब बीजेपी ने नवाब की इस नौटंकी की पोल खोल दी है। नवाब मलिक के इन आरोपों पर बीजेपी ने तंज कसते हुए कहा कि अपराधी के मन में हमेशा फंसने का डर रहता है। अगर कोई उसका पीछा कर रहा है तो महाराष्ट्र में किसकी सरकार है, गृह मंत्रालय किसके पास है, इसे Twitter पर पोस्ट करने के बजाय वह जांच के लिए गृह मंत्री या पुलिस आयुक्त से शिकायत क्यों नहीं कर सकते। इससे पता चलता है कि नवाब मलिक अब जानते हैं कि जिस तरह से हाईकोर्ट के आदेश पर अनिल देशमुख के खिलाफ कार्रवाई की गई थी, आने वाले दिनों में उनके पापों का घड़ा भी फूटने वाला है। ये बात भी सही है, महाराष्ट्र में सरकार तुम्हारी है और जब कोई जासूसी कर रहा है तो आप इस बात को Twitter पर कहने के बजाय पुलिस से भी शिकायत कर सकते हैं। अनिल देशमुख तो भ्रष्टाचार का खेल खेलकर सलाखों के पीछे जा चुके हैं, तो शायद आपने भी कोई गलती की होगी जिससे आपको जेल जाने का डर सता रहा है और आपने Twitter पर अब नई नौटंकी शुरू कर दी है। नवाब मलिक की इस नई करतूत पर लोग जमकर तंज कस रहे हैं। बता दें कि नवाब मलिक ने आरोप लगाया था कि महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की तरह कुछ लोग उन्हें झूठे मामले में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब मैं विदेश यात्रा पर गया था तो कुछ लोगों ने एक कार में दो लोगों को तस्वीरें लेते हुए पकड़ा। यह पाया गया कि उसमें से एक अपने Koo हैंडल पर मेरे खिलाफ लिख रहा है। हम मुंबई पुलिस आयुक्त को उसकी जानकारी देंगे और जांच की मांग करेंगे। हैरानी की बात तो यह है, जब आपने उन लोगों को पकड़ लिया तो पुलिस के हवाले क्यों नहीं किया और अब क्यों ऐसे समय पे ही ये डर निकलकर आपका सामने आया है। आपने वाकई कोई गलती की होगी जिससे आपको जेल जाने का डर सता रहा है।
बॉम्बे हाईकोर्ट ने नवाब मलिक की बोलती पर ब्रेक लगाया तो वो नए मुद्दों को लेकर बवाल मचाने लगे। कुछ नहीं मिला तो खुद की जासूसी और झूठे केस में फंसाकर जेल भेजने के डर का आरोप लगाने लगे। नवाब के इन आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार किया और साफ कहा कि आने वाले दिनों में नवाब मलिक के पापों का घड़ा भी फूटने वाला है, इसीलिए उन्हें पहले ही जेल जाने की सलाह और डर सता रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। जय हिंद।